अन्वेषण एक एक रूप से ये कहा जाए कि आवश्यकता है, जो समाज में किसी चीज़ की आवश्यकता होती है, उस पर अगर समाज को कोई ऐसी चीज़ डेवलप कर दी जाए, उत्पन्न कर दी जाए जिससे सहूलियत उत्पन्न हो, वही एक अन्वेषण का रूप लेती है। प्रकृति के साथ जब आप जुड़ेंगे तो आप पाएंगे बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं। अभी आज देखिए ये रेनी सीज़न है, बरसात तो नहीं हो रही, लेकिन बरसात जिस दिन होती है हमारे बच्चे जो हैं छोटे से बड़े, इवन आप को एक ऐसी अंदर से भावना होती है कि क्या उस पानी में थोड़ा भीग लें, एक चाहत होती है। एक छोटा बच्चा होता है, वो देखता है, वो उमंग देखिए, वो पैर से पानी को मारता है, वो पानी उछलता है, उसको ये दिखता है कि उछल क्यों रहा है, पानी उछल क्यों रहा। अब वो जिज्ञासा उसके अंदर है, वो जिज्ञासा शांत करने के लिए उसको ये लगता है कि अगर पानी मार रहे हैं तो किधर जा रहा, कहाँ जा रहा, कभी ये शरारत बस बच्चे निकलते होंगे तो उसके ऊपर भी मार देगा, उसे चल। ये एक खेल खेल में उसकी एक आई कि उस पैर से अगर पानी पर दबाव डालेंगे तो पानी आगे कहीं ना कहीं किसी को छींटा मारेगा। तो ऐसा ये उत्सुकता, ये जागृत करना, ये बच्चों में बहुत ज़रूरी है। जो भी जिज्ञासा है उसको शांत तभी होना चाहिए जब तक कि उसके गहराई तक न पहुँचे, और उसके गहराई के पहुँचने के लिए एक सोच उनकी होनी चाहिए। प्राकृतिक चीज़ों से मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं भी एक बचपन में मैंने एक सपना देखा था, मैं इसको उस ट्रैक पर लाऊंगा कि अन्वेषण कैसे होता है। बिना एक उदाहरण के शायद बच्चों के लिए या समाज के लिए बहुत उपयोगी नहीं होगा मेरा यहाँ पर बातचीत। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने देखा ये पेड़ जो हैं इसके आकार क्यों राउंड हैं, अंगुलियाँ क्यों राउंड हैं, हमारे सिर पर स्कल क्यों राउंड है। ये मैंने से एक सोच रखी, तो मुझे ये जिज्ञासा की शांति जब इंजीनियरिंग करने लगा तब पता लगा कि हर में अगर रेडियस ऑफ गहराई लोड लेने की शक्ति राउंड में चारों तरफ बराबर होती है। सिर पर कोई बोझ डाल दीजिए नहीं टूटेगा, सिर पर आप वजन ले सकते हैं, नेचर ने दे रखा, प्रकृति ने दे रखा। तो प्रकृति आपकी एक बहुत बड़ी सहभागी है जिसमें इन्वेशन छिपा हुआ। हम, हमने ये सोच रखी कि अगर हमारे वैज्ञानिक विश्व के कुछ तैयार किए हुए हैं, आज बच्चों को प्रेरणा ये होनी चाहिए, हर बच्चे में वो गुण है, वो तत्व है, अगर उसको जागृत कर दीजिए, उसके बड़े बड़े ऊंचाइयों पर उसको सोच उसकी बढ़ा दीजिए, उसके सपने बड़े होने लगे कि मैं भी कुछ बनूंगा, मैं भी कुछ करूंगा किसी भी क्षेत्र में।
और उसके लिए वो तथ्य ढूंढना शुरू कर देगा तो वो उसमें सफल होने में कोई कामयाबी हासिल करने में ज़्यादा तनिक भी वो नहीं है। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, भारत भारत में मुझे फ़ख्र है कि मैं एक भारतीय हूँ और विश्व में अगर एरोसाइकिल का नाम हुआ है अन्वेषण में तो ये भारतवर्ष के ही और मैं उसका एक पार्ट हूँ। क्यों? क्योंकि मेरी जिज्ञासा बचपन से थी। मैं बच्चों और आज के भविष्य के जो कर्णधार हैं, युवाओं को कहना चाहूँगा, जो जिसके कंधे पर ये आगे आने आने वाली देश है, उनसे ये कहना चाहूँगा कि वो अपनी चैतन्यता को, अपने विचारों को, अपने जज्बा को हमेशा बनाए रखें और वो सफल होंगे। सोच ये है कि हम क्या बनना चाहते हैं, सोच यह है कि हम क्या इस समाज के लिए कर सकते हैं। सोच ये नहीं है कि हम नौकरी पालेंगे, हम कितना कमा सकते हैं, वो चीज़ आपके पीछे लगी रहेगी। कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरी तनख्वाह ये हो जाएगी, मेरा मुझे इतना फाइनेंशियल मिल जाएगा, पैकेज मिल जाएगा, मुझे ये पोजीशन पोजीशन फाइनेंशियल पैकेज सारी चीज़ आपको ऑटोमेटिक पीछे मिलती जाती है अगर आपकी सोच सार्थक है और अच्छे अच्छे आयाम आप हासिल करते जाएंगे और समाज के लिए जुड़ते जाएंगे, समाज में नए नए विकास के गति को बढ़ाने के लिए नई नई चीज़ों की खोज करते जाएंगे।